नमस्कार स्वागत आपका न्यूसवाल इंडिया में आपके साथ मैहू पारुल त्यागी और आप देखें हमाग खाज शो गुड मॉनिंग इंडिया गुड मॉनिंग इंडिया में आज खबरे क्या क्या हैं टोक कर लेते हैं करनाचक में बीए से दियूरप्पा की जगा बसवराज बुमई को नया सीम चुन लिया गया है ताज पोशी का एलान मंगलवार को ही कर दिया गया था और आज सुभा 11 बजे बसवराज बुमई सीम पत की शपत लेंगे बता दे सीम के साथ तीन डिप्टी सीम भी शपत लेंगे इन में आर अशोका, गोविन करचोल और श्रीराम मुलू के नाम भी शामिल है जिने ये लग रहा है कि करनाचक में यदियूरप्पा से सीम पत छिन कर उन्हें हाश्य पल्ला दिया गया है उन्हें फिर से सोचना चाहिए क्योंकि हार कर भी करनाचक के सियासत में यदियूरप्पा जीत गए है दरसल करनाचक में अब चर्चा है कि नया सीम बनने के बाद भी करनाचक पर राज यदियूरप्पा का ही रहेगा नए C.M. बसवराज बोमई को यदूरपपा का शिश्य और बेहत चहिता माना जाता है विदायक दल की बैटक में यदूरपपा ने ही बोमई के नाम का प्रस्ताव भी रखाता साथी बोमई को जेडियू से भी BGP में लाने वाले यदूरपपा ही माने जाते हैं अरसल करनाटक में येदूरप्पा बीजेपी की मजबूरी है और लिंग्यात समुदाय से आने वाले येदूरप्पा से किनारा करने का मतलब चनावी दंगल में धोबी पच्छार खाना है 2013 में भी बीजेपी ये जहिल चुकी है राजिस्तान कॉंग्रेस में पिछले करीब एक साल से जारी गुटबाजी को खतम करने के अब कवायश शुरूख होने जा रही है कॉंग्रेस आलकमान ने पंजाब का जगडा निप्टाने के बाद राजिस्तान का रुक करते हुए केसी वेनु गुपार और अजे माखन को राजिस्तान का फसाद निप्टाने की जिम्मेदारी दे दी है पहले चरण में रविवा को दोनों नेता जैपुर पहुंचे थे और सीम अशोग घेलोट से उन्होंने मुलाकात के बाद काफी विदायकों से भी मुलाकात की थी मंत्री मंजर में फिर बदल की चर्चा भी जोर पकड़ रही है किसकी कुर्सी जाएगी और किसका होगा मंत्री पत पर तासकोशी ये सब बाते अब सियासी गल्यारों में सुनाई देने लगी है वैसे इतना समय है कि राजिस्तान में कॉंग्रिस के सभी विदायकों को साथ पाना माकन समय सभी विदायकों के लिए बड़ी चुनौती होगी इसी बड़ी वज़ा से दो हिस्सों में विभाजित राजिस्तान कॉंग्रिस हुई है और एक तरफ अशोग घैलोत का खेमा दिख रहा है तो दूसी तरफ सचन पाइलेट का खेमा है ये देखना रोचक होगा कि किस खेमे को संभावित फिर वदल में ज्यादा तवज्जो दी जाएगी तो बतादे हैं पंजाब के बाद राजिस्तान में सीएम पद का जो राजिस्तान में कॉंग्रिस में जो गुडवाजी चल रही है वो अब खतम होने की कवायद जो है शुरू कर दी गई है और इसलिए अजेमा खान और केसी बेनु गोपाल को जिम्मेदारी दी गई है हाला कि रविवार को भी दोनों नेता जैपुर पहुंचेते हैं और कई विधायकों से उन्होंने मुलाकात की थी अब देखने वाली बात होगी कि किस को क्या पद दिया जाता है और कब तक इस जो गुटबाजी चल रही है उस पर कब तक फिराम लग पाता है बंगाल के सीम ममता बेनर जी इस वक्त दिल्ली दोरे पर हैं और आज उनकी सुन्या गांधी से मुलाकात भी होनी है इसके अलावा ममता बेनर जी आज दिल्ली के मुख्य मंतरी आर्विंद के जिवाल समयत विपक्ष के कई बड़े निताओं से मिलने वाली हैं बता दे मंगलवाक उन्होंने प्रधान मंतरी मूदी से भी मुलाकात की थी और ममता बेनर जी के दिल्ली दोरे की चार्चाल लुटियन जोन के गलियारों से लिकप पार्क स्ट्रीट की गलियों तक है ममता ने पीम से मुलाकात के बाद सर्वदलिय बैठक की भी मांग की थी दरसल ममता बेनर जी ने कहा कि प्रधान मंतरी को पेगागस विवात पर सर्वदलिय बैठक बुलानी चाहिए और उच्छतम न्यायाले नीत ज्वाच कराने का फैसला करना चाहिए ममता बैनर जी ने प्रदान मंतिय से मुलाकात के बाद ये बताने से भी इनकार कर दिया कि क्या उन्होंने पेगागस विवात पामोदी के साथ चहचा की ममता बैनर जी ने मंगलवार को कहा कि विपक्षी पार्टियों के एकता अपने आप आकार ले लेगी ये पूछे जाने पर कि क्या वो विपक्षी पार्टियों का नेतरुत करेंगी तो तुर्णमूर कॉंग्रेस प्रमुक ने कहा कि देश विपक्षी एकता का नेतरुत करेगा और ऐसे में साफ है कि ममता दिल्ली में बैठे विपक्ष का सहरा बनना चाहती है राकेश अस्थाना को मंगलवार को दिल्ली पुलिस कमेशनर नेट किया गया है वो सीबियाई के स्पेशल डिरेक्टर भी रह चुके हैं बता दे राकेश अस्थाना बलाजी श्रिवास्तव की जगा लेंगे साथी अस्थाना बॉर्डर सेक्योर्टी फोर्स में महानिदेशों के पत पर भी तैनात थे साथी सीबियाई के पूर्व स्पेशल डिरेक्टर राकेश अस्थाना गुजरात केजर के 1984 बैच के आईपेस ऑफिसर है ग्रह मंतराले के आदेश के मुताविक बीएसेफ महानिदेशों के पत पतेनात राकेश अस्थाना ततकाग प्रभाव से दली पुलिस कमिक्शनर नियुक्त किये गए हैं उनका एक साल का कारकाल हुगा और सीवियाई के कई रांक पर काम करने से पहले राकेश अस्थाना गुजरात पुलिस में अपनी सेवाएं भी दे चुके हैं बता देएं पिशले साल अस्थाना को बीएसेफ का महानिदेशों भी नियुक्त किया गया था एसेज देशवाल को भी बीएसेफ महानिदेशों का अतिरिक भार सौपा गया है केंदर सरकार ने राज्जों से कहा है कि साल कोरोना महमारी की दूसरी लहर के दौरान आकसीजन की कमी से हुई मौतों का आकडाओं ने मुहिया कराया जाए सूत्रों के हवाले से बताया जा रहा है कि नाकडों को 13 अगस को खतम हो रहे मौनसून सत्रों से पहले संसत के पटल पर रखा जाएगा हाला कि इस साल के शुरुआत में ही बता दें कोरोना संक्मन के मामलों में भारी इजापा होने की वज़ा से देश की स्वास्ते से वाएं पूरी तरह से लड़कराती हुई नसराई थी देश भर के अस्पताल में बेट, दवाईया और वैक्सीन की काफी किल्लत हो गई थी इसके साथ ही मेजिकल अक्सीजन की कमी ने इस सिती को और विक्राल बना दिया था उस मुश्किल खड़ी में भारत को अमर्जनसी के आधार पर कई देशों से अक्सीजन को आयात करना पड़ा था कई कोरोना के मरीजों ने अक्सीजन न मिलने के चलते दम भी तूर दिया था गोवा में तो मई के महीने में राज्य सकार संच्वारत अस्पताल में करीब 80 से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई थी वहीं आंदरप्रदेश के रुपती अस्पताल में भी आईस्यू में भरती 11 कोविड मरीजों की आक्सीजन के अपूर्ती में बाधा आने के वज़ह से जान चली गई थी वहीं हैदराबाद में भी अस्पतार में दो खंटे तग आक्सीजन की अपूर्टी नखी को पाने की वजह से साथ लोगों ने दम तोड़ दिया था इसलिए आक्सीजन अपूर्टी को लेकर कई राज्जों ने कोट का रुख किया था जबकि केंदर ने आक्सीजन की अपूर्टी सुनेशित करने के लिए आक्सीजन एक्स्प्रेस की शुरुआत भी की थी मौनसूर ने इस बार दिल्ली वालों को करीब 15 दिन इंतसार कराया लेकिन दस्तक देने के बाद मौसम खोब महर्बान हो रहा है सबसे बड़ी बात ये है कि बारिश के मामलों में दिल्ली ने सेंचुरी मारी है दरसल दिल्ली के कुछ फुलाकों में 100 mm बारिश दर्ज की गई है जो कि साल 2003 के बाद का सबसे बड़ा रिकॉर्ट है एक दशक में ये तीसी बार है जब यहां तीन डिजिट में बारिश दर्ज की गई है हाला कि अब तक एक महीने में सबसे बड़ा रिकॉर्ड 276.2 मिलिमीचर का है जो कि 21 जुलाई 1998 में बना था मंगलवार को भी मौसम विभाग ने दिन भर बारिश का अनुमान लगाया था और हुआ भी बैसा है दिन के 2-3 घंटे छोड़ का दिली भर में रिम जिम रिम जिम भारिश पूरे दिन होती रही इसी वज़ा से बारिश ने एक और नया रिकॉर्ड बना लिया बता दें कि 18 साल बाद जुलाई महीने में सबसे ज्यादा बारिश हुई है इससे पहले साल 2003 में सबसे ज्यादा 622.2 mm बारिश दर्श की गई थी साल ये आकड़ा 381 mm पहुँच चुका है साल 2013 में 340 mm बारिश हुई थी COVID-19 वैक्सीन कोरोना संक्रमन्ट से 97.4 फीज़ी प्रोटेक्शन देती है अपोलो हॉस्पिटल गुरुप द्वारा कोरोना संक्रमन्ट की जाच के लिए की गई एक स्टडी में ये दावा किया गया है इस स्टडी में 3235 हेल्थ केर वरकर्स को शामिल किया गया था बता दें हेल्थ केर वरकर्स में से 2480 ने वैक्सीन की दोनों डोस ले ली थी जबकि 751 डोस ले चुके थे इन पर की गई स्टडी में पता चला है कि टीका करन के बाद COVID-19 संक्रमन्ट मामूली रहा और इससे गंभीर बिमारी नहीं हुई इस स्टडी के मुताबक महिलाओं में संक्रमन्ट का अनुपात 1.8 गुनाज ज्यादा है इसमें बताया गया है कि यदिक्ताब मुख्य रूप से नर्सिंग कर्मियों के रूप में मरीजों की देखवाल में उनकी सक्रिय भागितारी की वजह से है वहीं संक्रमन्ट की संभावना मेडिकल और नर्सिंग कर्मियों में पेरामेडिकल, प्रसाशनिक और साहे करमशारियों के तुलना में ज्यादा थी वहीं स्टडी में सामने आया है कि 3235 टीका करन वाले हेल्थ केयर वरकर्स में से 85 अध्यान अफधी के दौरान टीका करन के बार COVID-19 वार्रस से संकमित हुए थे अध्यान में कहा गया है कि इनमें से पुली वेक्सिनेटेट थे और काफी सारे लोग एक डोस ले चुके थे वहीं और वेक्सिनेशन की प्रोटेक्शन रेड संताम में दशलव 4 प्रतिश्यत थी अमेरिका के विदेश मंत्री अंटनी बिलकन मंगलवार को दो दिवसी ग्यातरा पर भारत पहुंचे बिलकन द्वारा बद बुदवार को विदेश मंत्री एस जे शंकर और राश्ट्री रक्षा सदाकार अजीद दुभाद से आज मुलकात करेंगे बतादें अफगानिसान में बिगड़ते सुरक्षा हालात के बीश बलकन भारत के साथ दुई पक्षिय संबंदों को मजबूत करने और हिंद प्रशान शेत्र में क्वार्ट फ्रेमवर्क में सयोग बढ़ाने के इरादे से भारत और क्वायत की यात्रा पराएं हैं क्वायत रवाना होने से पहले बलंकन आज प्रधान मंती मूदी से भी मुलाकात करेंगे और भारत रवाना होने से पहले बलंकन ने ट्वीट भी किया था कि वो अमेरिका के प्रमुख साज़दारों के साथ हिंद प्रशान और मध्यपूर्व में साजा हितों को मजबूत क करने के लिए सला मश्वरा करेंगे वहीं भारत जोरान अमेरिका द्वारा ठीका निर्मान मिस्तमार खुने वाली सामगरी की अपूरती में भी किसी भी तरह के भी व्यवधान को दूर करने पर जोर देगा साथ ही कौर्ड वैक्सीन मुहीम को सुचारों रूप से लागू करन आने वाले तीस से वरिष्ट पदधिकारी हैं इससे पहले भी रक्षामंत्री मार्च महीने में और जलवायों परिवर्तन पर विशेश राजनेक जॉन केरी अप्रल में दिल्ली पहुंशे थे सरकारी सूत्रों ने बताया है कि ब्लिंकन के दो दिवसिये भारत दौरेक में चार देशों के समू क्वार्ट के धांचे के तहत मदबूत गठ जोर बनाने पर प्रमुक रूप से चर्चा की जाएगी और इसी के तहत साल के आखरी तक क्वार्ट देशों जिनमें भारत अमेरिका ऑस्ट्रेलिया और जापान शामिल है उनके विदेश मंत्यों की जासुसी विवाद और अन्य मुद्दो पकेंद सरका को खिरने के लिए विपक्षी दलो के नीता आज बैठक करते वाले हैं संसत परिसर में होने वाले इस बैठक में लोगसभा राज्यसभा के विपक्षी दलो के नीता शामिल होंगे कॉंग्रेस शांसत के शूरेश ने बताया कि विपक्षी दलो ने सामोई करूप से पेगागस मुद्दे पर स्थगन प्रसाव लाड़े का फैसला कर गिया है उन्होंने कहा कि इससे पहले बुद्दवार सुबा दस बज़े लोगसभा राज्यसभा के विपक्षी दलो के नीता एक संयुक्त बैचक भी करेंगे और राज्यसभा के अंदर और बहार पेगागस जासूसी किसान अंदोलन और महंगाई के मुद्दे पर विपक्ष केंद्र के खिलाफ एक जुट खुता दिखेगा विपक्ष के नेता मलिका अर्जुन खडगे ने कहा कि सरकार कितना भी अड़ियल रवरिया अपना है हम केंद्र के खिलाफ एक जुटा से खड़े होकर जुटा से जुड़े जुरूरी मुद्दों पर संसद में आवाज बुलंद करते रहेंगे और उच्च सदाने में मंगलवार को विपक्ष ने पेगागास क्रिश्री कानून महगाई समित अन्य मुद्दों पर चर्चा के लिए नोटिस दिये थे साथ ही सरन इस्तगेत होने पर मलिका अरजुन खर्गे के नितरुत में आनंद श्रमाद डीमके के तिरुची शिवा तरनमूर कॉंगरस के सुखेंदू सिपाई से बिनौ विश्मम और सीपीम से इले माराम करीम और आरजुडी से मनोज जा, आमादमी पार्टी के संजर सिंग और समाजवादी पार्टी से राम गुपाल यादव ने बहारा कर अपनी बात रखी थी टोक्यो में हो रहे ओलंपिक खेलों के बारे में लोगों की जागरुकता बढ़ाने के लिए ओलंपिक रिले मत्रा पहुंची और वहीं टोक्यो ओलम्पिक ज़ागरुतार रैली का मतुरा आगमन पर गनेश राज स्टेडियम में भव्वे स्वागत किया गया इस अफसर पर लक्षमन पूरुसकार विजवेतार अविकांत मिश्वा ने बताया कि टोक्यो ओलम्पिक चल रहे हैं और भारत की तरफ से अब तक इतिहास में सबसे बड़ा दल इस बार ओलम्पिक में भाग ले रहा है इसी कुले का खेल जगत पाउंडेशन ने मुहीम शुरू की गया उन्होंने बताया कि भारत सरकार और उत्रप्रदेश सरकार सभी खिलाडियों को उत्साहित कर रही है और इसी से प्रतसाहितों का हमने भी एक रैली निकाली है जिसमें उत्रप्रदेश, उलम्पिक संग और काफी यूआओ और खेल संगों का समर्थन हमें मिल रहा है ये रैले बरेली से शुरू हुई थी और लगभग 3625 किलो मीचा का सपर तै करेगी उन्होंने बताय कि ये रैली 51 जनपते जाएगी और टोक्यो उलम्पिक के बारे में लोगों को जागरुता लाने का काम भी करेगी साथ ही उन्होंने कहा कि अभी कई जनपतों में उलम्पिक को लेकर अवेरनेस नहीं है दूसरा हमारा एक अभ्यान है और खेल चला गाउं की और इस सबाभ्यान को हम लोगों ने शुरू किया है ताकि मनरेगा के अंतगत और चौदवे और पंदरवे राज्य वित के अंतगत गाउं में खेल मैदानों का विकात सूँ सके और गाउं गाउं में खेल और खिलाडियों की जो सुविदा हैं वो महा तक पहुंच सके साथ ही इस मौके पर जिला क्रीडा अधिकारी स्पी ने बात करते हुए बताया किया औलम्पिक रिले मत्रा पहुंची है जिसको लेकर एक प्रोग्राम हमारे द्वारा किया गया है उन्होंने कहा कि उतरप्रदेश सरकार और केंद सरकार द्वारा खिलाडियों के रुटसाहन के लिए बहुत अच्छे काम किये जा रहे हैं वहीं उत्रप्रदेश सरकार द्वारा टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मैडल जीतने वाले खिलाडी को 6 करोड और सिल्वर मैडल जीतने वाले खिलाडी को 4 करोड और ब्रांस जीतने वाले खिलाडी को 2 करोड की राशी प्रस्तावित की कई है इसके लावा जो खिलाडी टीम में जैसे होकी, बास्केटबॉल, खेलों में खेल रहे हैं, उनका गोल्ड जीतने पर 3 करोर और सिल्वर जीतने पर 2 करोर और ब्रॉंस जीतने पर 1 करोर का प्रस्ताब भी दिया जाएगा अगर सिल्वर मेडल लाते हैं तो चार करोर और ब्रॉंस मेडल लाते हैं तो इसको जो है पिचत्तर, पचास और पच्चीस हजार के राशिस सम्मानित किया जाता है इस तरी के एक रिले निकाली समतर प्रदेश ओलम्पिक संग का, खेल विभाग का, युवा कलनर विभाग का, बहुत सारे युवाओं का, खेल संगों का, हमें पूरा समर्तन पूरे प्रदेश में मिल रहा है मतरा में पूलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है, दरचल मतरा के थाना, नौह जूहील पूलिस ने डकैती की यूचना बना रहे, नौन लोगों को गिरफतार कर लिया है इसके साथ ही पूलिस ने पूर्व में हुई तीन चूरी की घटनाओं का भी खुलासा कर दिया है वही गिरफतार किये गए डकैतों के कबजे से पूलिस ने 138 गैसलेंडर, 12 बोरी, सरसो और 32,300 रुपे बरामत किये हैं इसके साथ ही पूलिस में चूरी की घटाओं में इस्तिमाल की गई दो गाडिया, दो तमंचे, चार जिन्दा कार्तूस, पांच छरे और एक गन, और सब्बल और छेनी, प्लास, लोहे की रोट, चैग और फावरे भी बरामत किये हैं वहीं पूलिस पूरे मामले में आरोपियों को गिरफतार कर आगे की कारवाई में जुट गई है जो इसमें काम कर रहा है, इन सभी घटनाओं की घटनासर दिरिक्शन और वहाँ से मिले साक्षियों को जब आपस में मैच किया गया, उस पर स्टडी किया गया, तो एक गैंग ट्रेस हुआ, जिसके दस मेंबर्स को आज अरेस्ट करने में सफलता मिली है, जिसमें एक महिला भी शामिल है, बिशेश रूप से ये जो गैंग है, ये गाजियाबाद के रहने वाले शकील और बिहार के रहने वाले मुलता राजू बिहारी दौरा गैंग बनाया गया है, जिसमें इन दस लोगों को शामिल करके इनको टार्गेट किया जाता, घरों को टार्गेट करके गुदाम को टार्गेट करके वहां से चोरी की वारदात की जाती थी शकील जो है वो गाजियाबाद का रहने वाला है और वहां का हिस्टी शीटर अफरादी है जो सलेंडर चोरी की इंडेन की एजनसी से घटना हुई थी उसमें से 168 में से 138 सलेंडर हो गए हैं जो सरसों की चोरी की घटना हुई थी उसमें भी काफी बोरे जो हैं वो बरामद हुए हैं इसके साथ साथ एक घटना लूट की रातली के समय पर घर में घुसकर हुई थी उस घटना में भी जो चार मुल्जिम अंदर गए थे उनके भी पूश्टाशने बात सामने आई है कि इसी के पास से 560 ग्राम अवैद मार्फिन और मुबाइल फोन और एक कार भी बरामत की है प्रेस कॉंफरेंस से दोरान मामले की जुरानकारी देते हुए अपर पुलिस सदेख्षक मरोश कुमा पांजे ने बताया है कि अभियोग तो पहले भी मार्फिन तसकरी के आरोप में जन पत आयोध्या में जिल जा चुका है पूश्ताज में अभियोग ने बताया है कि वो मार्फिन की छोटी-छोटी पुडियां बनाकर ग्रहकों को गाउं के पहार जगा बदल-बदल कर बेशता था ताकि किसी को शक ना हो सके जैतपुल को तवाली पुलिस ने शातर अभियो पदार्थों की तसकरी करने वालों के खिलाब सगन अभियान लगातार चलाया जा रहा है इसी क्रब में थाना जैकुर पुलिस ने एक अंतर जन्पदी मार्थीन तसकर को गिरबतार किया है जिसके कबजे से 560 ग्रहम स्मय बरामद हुई है साथ में तीन अधर मोबाइल और एक सेंट्रों कार भी कि भी बरामदी की गई है यह अभी छोटी छोटी पुडिया बनाकर बारा बंकी से लगे आसफास के जिलों में लगातार मार्फीन की तसकरी करता रहा है इसका काम अपने और सहयोग्यों के साथ बेचने का जिसकी तलास की जा रही है यह आयुध्या स मतुरा के भरतपुर गेट शेत्र के स्थाने निवासियों ने पानी की समस्या को लेका भरतपुर गेट से जंक्षन को जोडने वारे मार्फ पर अवरूद किया उनका कहना है कि लंबे समय से शेत्र में पानी की समस्या है और पार्शर से शिकायत करने पर भी समस्या का हल नहीं हो रहा है हालात ये हैं कि अब पांच दिन से तो एक बून पानी भी नहीं पहुंचा है और बस नगर निगम के द्वारा टैंकर रखवा दिये जाते हैं और उस पर भी आई दिन लड़ाई खूती रहती है हालात इतने बिगड़ चुके हैं कि टैंकर से पानी लेने में कई लोगों के बीच खूनी संखर्ष भी हो चुका है आपको बता दें कि भरतपूर गेट के टकला गली उन्ट गली श्रंकर गली और चुरियाना महले में पानी की भारी किलत हो रही है जिसके शलते इस्थाने निवासियों ने हाथ में खाली बरतले कर सड़क पवेट कर प्रदश्रुन किया साथ ही रोट पर तार लगा कर आने वाले बहानों को भी रोग दिया महीं मौके पर पहुँचे भारतपुर गेट चौके इंचार्ज ने लोगों को समझा भुचा कर जाम खुलुआया साथ ही जाम लगा रहे लोगों ने कहा कि उन्हें शाम तक का अस्वाशन दिया गया था और अगर नगर निगम के द्वारा शाम तक पानी नहीं उनके घर पहुचा तो वो फिर से भारतपुर गेट के चौके को जाम करेंगे आप पानी चार पान देना के नल ना रहे है तो नल से पानी नियाता है नहीं प्रतुर निया नल के पानी कभी जबा महीना दो महीना आगे जादना दे कि दो वजे नल कर दाए वजे अब आद देते नहीं है कुछ भी देते नहीं सुछ लए तरह रह गई पबला मारे फिर से मेरा माचे न्यान चुभी जाले महले पास बूलग रहा है सबर वहापे लेल लग रही है जब जाके पानी मरे एक दूबासर मिला बात काहूल 22 के विधानसवा चुनाव का बिगुल बच चुका है जिसके चलते इस बार बोटरों को लुबाने के लिए जहां बस्पा ने ब्रहांबन सम्मेलन कर ब्रहांबन बोट बैंक में सेंध लगाने की कोशिश की है तो वही मंगलवार को राष्ट्य लोगदल के राष्ट्य अध्यक्ष जरन्त चौधरी के निर्देशन पर जनपत मुजफरनगर की खतौली विधानसवा सीच से भाई चारा सम्मेलन की श्रुआत की कई जिसमें 36 विरादरी के हजारों लोगों ने हिस्सा लिया इस बारे में जानकारी देते हुए लोगदल के प्रदेश प्रवक्ता विश्यक चौधी ने बताया कि भाई चारा सम्मेलन में 36 बिरादरी के लोगों ने हित्सा लिया है उन्होंने बताया कि पिशली बार की तरह इस बार भी सपा लोगदल गटबंदन के साथ 2022 का विधान सवा चौनाव लड़ रही है और इसलिए चौनाव से पहले भाई चारा सम्मेलन के माध्यम से सभी विरादरी के लोगों को इक खत्रा करने के लिए इस सम्मेलन का आयोजन किया गया है आपको बता दें कि दो दिन पहले ही दिल्ली में सित जहन चौधरी के आवास पर पहुंचे सपा सुप्रीमो अकलेश यादव ने स्वर गया है पढूबिक सबसे पहला और सबसे जुरूरी काम है भविश्य रोशन होने के लिए भाई चारे का पेगाम देना और भाई चारे का काम करना यही इंसानित का असल फर्द है इनसान के कामा आ इनसान यही मघळभ यही डीन यही इमान निश्पक शोकर पहरे से उतके बलो ने यही किया है ये निश्पक शोकर टमाँ समय पढ़र जत्यासक्ट को ब्लागे और चलें हैं यही लसे स्मेलन से 2park टेयरी है बस यह के सब से पहरे पोई निसका पैजाब Стaraison ॥ाथी वि रुभी. जब जमीन तैयार होगे तो दाना में डाला जाएगा तो दर फसल होगेगी। देचे राष्टे लोग ने नेकरते में आज ये पहले भाईचारा संब्लावाई जित होगा है। इस पर राष्टे लोग ने तो वोगते हैं। इस पर राष्टे लोग ने तो भाईचारा जिंदाबाद काकर राष्ट किया है। गुड मॉर्निंग इंडिया बे फिलाक लेतना ही आप देखते रोगे न्यूस वोल इंडिया।